दिल्ली महिला आयोग ने पिछले आठ सालों में शांदार काम किया एक लाख सतर हजार से जादा केसिस की सुनवाई करी है 181 विमन हेलप लाइन ने 40 लाख कॉल्स अटेंड करी है क्राइसिस इंटर्वेंशन सेंटर ने 60,000 से ज्यादा सेक्शुल असॉल्ट सर्वाईवर्स की काउंसलिंग करी है महिला पंचायत ने 50,000 से ज्यादा अवेरनेस सेशन कराए है और 2,000,000 केसिस को सुलजाया है रेप क्रैसिस सेल ने सेक्शुल असॉल्ट सर्वाइवर्स को दो लाख कोट केसिज में उनकी सुनवाई में मदद करी है पांच सो से ज्यादा रेकमेंडेशन्स दिल्ली महिला आयोग के द्वारा दिये गए यह सारा का सारा काम अकेले स्वाती मालिवाल का काम नहीं है स्वाइवर्स हैं जिन्होंने अपने दर्द से बहुत मुश्किल से उभर कर अपने अंदर पूरी जो आग है उसको महिलाओ की मदद में जोग दिया हर दिन हर घंटे हर सेकेंड यह टीम ने महिलाओ के लिए काम कराए तपस्या करी पर आज एल जी सहाब ने एक तुगलकी के फर्मान निकाला है वो कहते हैं कि पूरी की पूरी महिला आयोग के सारे कॉंट्राक्च्वल स्टाफ को निकाल दो निकाल के बाहर भैग दो तो आप लोगों को बताना चाहूंगी कि महिला आयोग में इस वक्त 90 कॉंट्राक्च्वल स्टाफ है अरे 90 स्टाफ है उसमें स सिर्फ आठ स्टाफ रेगुलर है बाकी सारे के सारे 82 स्टाफ कॉंट्राक्चुल है तीन-तीन महीने के कॉंट्राक्ट पर छोटी-छोटी सैलरीज पर ये लोग काम करते हैं तो 90 स्टाफ में से अगर 82 इसी कॉंट्राक्चल स्टाफ हटा दोगे तो सिर्फ आठ स्टाफ बचेगा तो 181 विनन हिलप लाइन आठ स्टाफ से चलेगी रेप क्राइसस सेल कैसे चलेगा क्राइसस इंटर्वेंशन सेंटर कैसे चलेगा महीला पंचायत कैसे चलेगी यह जो हर दिन 500 महिलाएं आती हैं लड़कियां आती हैं, मदद लेकर लेने के लिए आती हैं, पुलिस के खिलाफ आती हैं, ये लड़कियां कहा जाएंगी, मैं ये जानना चाहती हूँ कि ये बड़ा इल्लीगल काम चल रहा था जी, बड़ी बड़ी करप्शन ओर रखा था जी, तो एक बात बताईए, नौ सा आये कि हर दिन दिल्ली देश की राजधानी में छे रेप होते हैं, क्या अक्षन लिया इस रेप को बंद करने के लिए, रेपिस्ट खुले घूमेंगे और महिला आयोग बंद कर दिया जाएगा, इसके उपर ताले लगा लिए जाएंगे, ब्रिज भूशन कैसे अभी भी रिवन्ना इस देश को छोड़ के बाग गया, लेकिन देश के महिला आयोगों को बंद कर दिया जाएगा, ये राजनीती है इनकी, मैं ये जानना चाहती हूँ, कि इतनी छोटी, नकरत्मक और महिला विरोधी सोच का जो दर्शन दे रहे हैं, LG साहब, इससे इने क्या अरे लड़ाई लड़नी है ना, मुझसे लड़ी है, मेरे से लड़ाई है ना, दुश्मनी तो मेरे से है, गुसा मेरे से है, ब्रिज भूशन पे पूरे देश के महिला आयोगों में किसी ने सवाल नी पूछा, सिर्फ स्वाती मालिवाल ने सवाल पूछा, राम रहीम पे मनिपूर पूरे देश के महिला आयोग चुप है सिर्फ दिल्ली महिला आयोग बोला मनिपूर पूरे देश के महिला आयोग चुप सिर्फ दिल्ली महिला आयोग स्वाती मालिवाल वहां पॉची इस बात की दुश्मनी है ना तो अपनी सारी एजिंसी लगा दीजिए ना मेरे सरिंडर करना है पर महिलाओं से दुश्मनी निकालने से जो हाय लगेगी ना उससे कोई नी बचा पाएगा तो मैं आपको सीधे सीधे चितावनी देती हूं दिल्ली महिला आयोग की तरफ अपनी बुरी दृष्टी मत रखिए दिल्ली महिला आयोग को स्टाफ दीजिए दिल ऐसा सिस्टम लाना है कि कोई भी लड़की के साथ कोई भी कुछ गलत करे तो उसकी रूका पे अगर आप महिला आयोगों के उपर ताला लगा देंगे तो फिर मुझे ये बताईए कि कैसे बेटी बचेगी और कैसे बेटी पढ़ेगी राजनीती करिए पर महिलाओं के दोपे राजनीती मत कीजिए